आपका स्वागत है तो आज मैं लेकर आई हूँ अमर्च चित्रकता प्रकाशन से एक कुछ चटपटी सी कॉमिक्स तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग सीधा बढ़ते हैं अपने कॉमिक की तरफ और आप लोग चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब तो हमारी कॉमिक का नाम है हाजर जवाब गडरिया तो यहां शब्द है मार्गी शास्ती के चित्रांकर हैं बीवी हलवे किसी जमाने में इंग्लेंड में जॉन नाम का राजा राज्य करता था एक दिन उसके दरवार में मारा आज हमने सुना है कि केटर बरी का मठा दिश पहुत ही ठाट बाट से रहता है हर तरफ इसी बात की चर्चा है तुम्हारा मतलब है वह हमसे भी ज़्यादा शान से रहता है गुस्ता कि माफ हो माराज पर सच्चा यही है मकमली कोट पतलून पहने सोने की जंजीरों जाने कितने महमानों को सोने चांदी के थालों में पढ़िया से बढ़िया भोजन खिलाता है बस बस बाकी सब हम खुद पता कर लेंगी उसे फौरण हाजर किया जाए जल्दी ही मठादीश जी हमने सुना है आपका गर सजदज में हमारे महल को भी मात देता है आप हमसे भी मुझे जरा शान से रहने की आदत है पर यह सब मैं अपने गाड़े पसीने की कमाई से करता हूं माराज आपकी यह हरकत माफ नहीं की जा सकती आपको मुरत्यू दंड दिया जाएगा आपकी जान बच सकती है बशर्ते बशर्ते हम जो तीन सवाल आप से पूछें उनके सही जवाब आपको हमें देने होंगे हमारा पहला सवाल है हमारा क्या मोल है और दूसरा सवाल है गोड़े पर सवार होकर दुनिया का एक चक्कर लगाने में कितना वक्त लगेगा और तीसरा आखरी सवाल हम क्या सोच रहे हैं यह सवाल नहीं यह तो मुझे फसाने के शिकंजे माराज आपके इन चत्राई भरे सवालों के जवाब देने के लिए मुझे कुछ पक्त चाहिए क्रप्या करके तीन हफ्ते की मौलत दे दीजिए ठीक है पर अगर तीन हफ्तों में हमें अपने सवालों के जवाब नहीं मिले तो आपको बख्षा नहीं जाएगा शुक्रिया गहराज कितने दयालू हैं आप मतादीश लोट पड़े मैं जितने भी सियाने आदमियों को जानता हूँ सबसे सरा मशवरा करूंगा वे जरूर हर सवाल का अच्छे से अच्छा जवाब सुजा सकेंगे और सयाने से सयाना आदमी भी उन सवालों को सुनकर चक्कर में पड़ गया सबके सब उनके उत्तर बता पाने में असमर्त रही दिन बीटते गए और आखिर तीन हफतों की मौलत खत्म होने के सिर्फ तीन दिन बाकी रह गए उसी तिन जब उदास मतादीश एक गाउं में से गुजर रहा था नमस्कार मतादीश जी आपने महाराज जौन की ओर से कोई खबर अरे मेरा घरड़िया साइमन बुरी खबर है भाई अगर अगले दो दिन में महाराज से पूछे तीन सवालों के उत्तर नहीं दे सका तो मुझे मौत के घाट उतार दिया जाएगा कौन से स सवाल मतादीश वे तीनों सवाल दोरा दिये जो 24 गंटे उसके सिर पर थलवार की दर लटके रहते थे बुद्धिमान से बुद्धिमान हादमी भी मेरी मदद नहीं कर सके अब मेरी मौत निश्यत है आप बेफिक रहे मतादीश जी जहां बुद्धिमान हार गए वार शाय मेरा जैसा मूरख आपकी कुछ मदद कर सके तुम कभी कभी खोटा सिक्का भी काम आजाता है मतादीश जी आप सिर्फ अपना गोड़ा अपने नौकर और अपने कपड़े कुछ समय के लिए मुझे दे दीजिए आपकी जगे लंदन मैं जाओंगा मेरा भेज बना कर जी हा क्या आपने गौर नहीं किया आपका और मेरा कट बराबर है और सूरत और आवाज भी आप से काफी मिलती है अब मैं आपके वस्त और आबुशड पहन लूँगा आपके आदमी मेरे साथ होंगे तब तो आप में और मुझे में कोई फर्क नहीं कर पाएगा सो कैटरबरी के मठादीश का भेज बना कर साइमन राजा जौन के दरवार सामने उपस्तित हो गया आईए मठादीश जी आज या तो हमें अपने सवालों के जवाब मिल जाएंगे या आपका सर तो पहला सवाल बताईए हमारा ठीक ठीक मोल क्या है हम सब के उधार करता हम इसा मसी को एक बेवफा ने चांदी के तीस सिक्कों से बेच दिया था आप भी मानेंगे एक आपका मोल इसा मसी के मोल से कम से कम एक सिक्का तो कम होगा ही सो आपका मोल हुआ 29 के राजा ने जोर का ठाका लगाया और का हा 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 हमें नहीं मालूम था कि हमारा मोल इतना कम होगा अच्छा अब यह बताईए कि हमें घोडे पर सवार होकर दुनिया का चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा महराज आप सुबह सूरज के साथ उठिये और सूरज के साथ अपना घोड़ा अगली सुबह तक दोड़ा कर इस तरह आपको दुनिया का चक्कर लगाने में सिर्फ 24 घंटे लगेंगे बहुत खूब बहुत खूब पर अभी सबसे मुश्किल सवाल बाकी है बताईए हम क्या सोच रहे हैं आप सोच रहे हैं कि मैं कैटवरी का मठादीश आपके सामने खड़ा हूँ पर मैंवर नहीं हूँ मैं तो उनका गडर्या हूँ आप से उनके लिए और अपने लिए शमादान की प्रार्तना करने आया हूँ ओ हो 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 भाई खमाल है लगता है अब तो तुम्हें ही मठादीश का पत्स अपना पड़ेगा नहीं नहीं माराज बंदे के लिए तो खाला अक्षर भैस बरावर है पर तुम्हें अपनी शत्राई के लिए इनाम तो मिलना ही चाहिए जिन्द की बर तुम्हें हमारे खजाने से खर्चा मिलता रहेगा और मठादीश जी से कहना कि तुम्हारी हाजिर जवाबी ने उनकी चान बचा दी है हाँ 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 मजा आ गया नेक्स्ट कॉमिक है महमान का स्वागत शब्द है आदिल रंगून वाला और चित राम वायर करकर सुपंदी का मालिक अपने भाई को लेने हवाई अड़े गया जो पूरे पंदरा साल वाद अमेरिका से लोटा था सयोग से उस दिन हो ली थी कहीं कोई रंगवंग तो नहीं डाल देगा ना मेरे कपड़ों पर वे फिक रही है भया मैं आपको पूरी हिफाज़त से घर ले जाऊंगा कहीं कोई मेरे कपड़ों पर गुलाल ना डाल दे विचारा और सच मुझ लीज ये पहुँच गए आप अब आप पर रंग की एक बूंद भी नहीं पड़ी सच मुझ यकीन नहीं हो रहा लेकिन यह जानकर खुशी हो रही है कि यह सच है अब आप पूरा दिन घर में रहिए और मेरा नौकर आपका पूरा ख्याल रखेगा लीजिये वै आ गया आपका स्वागत है बड़े मालेक हो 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 होली है भाई होली पूरा दिन बच खर नौकर नहीं कलर कर दिया तार और बीमार मास्टर मैबू बशीर मारफत श्री सत्तार मकान नमबर 1071 नहीं नोनत अपना पूरा एड्रेस दिया है भई चित्र राम वाईर कर तो भई क्या बात है आंटी ओ मेरे पिता जी सक बीमार है वे बिस्तर पर पड़े है मुझे फोरण गाउं जाना होगा हम ये का जा रही है अपने गाउं उनके पिता ने तार देकर सूचित किया है कि वे सक बीमार है अगर वे इतने बीमार है तो उन्होंने डाक खाने जाकर तार कैसे दिया हाँ इसकी बात पि कौर करने लायक है आहाँ मैं समझ गया हांटी के पिता जी ने पहले दिया होगा तार फिर बीमार पड़ गए होंगे आहाँ क्या दिमाग लगाया है बहादूर हरक्योलिस हरक्योलिस ने कोई गंबीर अपराथ हो गया था तंड देने के लिए उसे टाइरिन्स के दुष्ट राजा यूरिस्थिक यसने के सामने पेश किया गया मुझे बताया गया है आप मेरे अपराथ के लिए उपरियोग पराश्य सुझा सकते हैं ठीक ही बताया गया है दुनिया का सब्सक्तिशाली मनुष्य हरक्योलिस मेरे हुक्म का इंतजार कर रहा है कितने आनंद की बात है हम् तो मैं हमें नीम्या के सिंग से छुटकारा दिलाना होगा नीम्या परवत पर विचरने वाला ये सिंग साधारन सिंगों से तीन गुना विशाल है उसके कारण आसपास के देहा द्वीरान हो गए हैं जाओ और हमें उस दरिंदे से छुटकार अदिलाओ कई दिन के सफर के बाद हरक्योलिस नीम्या परवत पर पहुँच गया सिंग का शिकार बने लोगों का हड़ियां सच मुच बड़ा ही खतरनाक जानवर मालूम पड़ता है अचानक उसकी नजर एक आदमी पर पड़ी जो वहां बैठा हाग ताप रहा था जब वह उनके पास पहुचा मेरा नाम मोलोरकस है क्या तुम कौन हो यहां क्या खोज रही हो यहां मौत के सिवा कुछ नहीं मिलता मेरे बाई मैं हर्क्यूलिस हूँ नीमिया के उस नर्वक्षी सिंग की मौत के घाट उतारने आया हूँ क्या आप मुझे बता सकेंगे वह कहां मिलेगा तुमने मेरे बहादूर बेटे की याद ताजा कर दी वह भी उसी सिंग से लड़ते हुए अपनी जान गवा बेठा काश मुझे उसकी हड़ियां भी मिल जाती कम से कम मैं उन्हें दफना कर उसका उच्छ धंक से अंतिन संसकार तो कर देता बाबा आपको अपने बेटे की अस्तियां जरूर मिलेंगी अब उस सिंग की आखिरी घड़ी दूर नहीं आप मुझे सिर्फ उसकी मान दिखा दीजिए अगर तुमारी यही जिद है तो ठीक है अगली सुबह दोनों चल पड़े और कुछ देर बाद मैं बेहत ठक गया हूँ और आगे चल पाना मेरे बात मेरे बस की बात नहीं आप यहीं आराम कीजिए मैं हकेला ही आगे चला जाओंगा हर्कूलिस आगे बढ़ गया चलते चलते उसे एक गुफा नजर आई जहां इंसानी हड़ियों के ठेर लगे थे वह दरिंदा अपनी कुफा में नहीं है वह रहा मजे से धूप सिक रहा है यह रहा सिंग से मुकाबले के लिए बेताव हर्कूलिस को ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा सिंग उठकर खड़ा हो गया और जलती हुई निकाओं से उसे ही घूर रहा था सट्टे से कसकर पकड़ लिया जैसे ही शेर उस पर जप्टा उसने पूरी ताकस से सोटा उस पर खुमा कर ते मारा लेकिन वो भी तूट गया अब तो मेरे पास कोई हतियार भी बाकी नहीं है ओहो दोनों में लड़ाई हुई बचाव का एक ही रास्ता है गया काम से मुझे बेचारे को सिंग से लड़ने जाने से रोकना चाहिए था सिंग की दहार तेज और तेज हो गई और फिर अचानक सिंग खामोश हो गया चरूर उस बेचारे को खा रहा होगा एक और आदमी हो गया उसका शिकार अरे बाबा आप यहाँ हैं उपर आईए ना तो तुम तुम जिन्दा हो आपको ताज़ुब हुआ क्या फिर तो मुझे यकीन है यूरिस्थियस को भी हैरानी होगी हरक्योलिस का अनुमान सही निकला जब वै लंबे लंबे डग भरता हुआ महल में पहुचा तो हुरिस्थियस भय से पीला पड़ गया और जूटी प्रसंता दिखाते हुए खीस निपोडने लगा यह इतना बहादर होगा मैंने सोचा भी नहीं था बाद में हरक्योलिस ने सेंग की खाल को अपने पहनने के लिए कुर्टी बनवाई इस मजबूत पहरावे से आगे चलकर उसने बड़े बड़े कारणामों को अनजाम दिया माप के अनुसार मड़िपूर से टी नैंसी की भेजी कहानी पर यह अधारेत है और चितर है रामवाई करके सुपुद्र के मालिक ने उसे एक जोड़ी जूते खरीदने बेजा उन्होंने 6 नमबर के माप के जूते खरीदने को कहा था लेकिन उस नमबर के माप के जूते मिली नहीं रहे ओ तरकीब इन्हें लपेट दीजिये लेजिये मालिक बहुत वक्त लगा दिया भाई हैं ये जूते तो बहुत बड़े हैं नमबर 9 बेवकूफ अब तुमारी समझ में आया कि मेरे ठीक क्यों नहीं आ रहे लेकिन मालेक आपने इसे गलत तरह से पकड़ रखा है इसे इस तरह पकड़िए और फिर घुमा कर इसे पहनिए तब बिलकुल फिट आएंगे तब 9 नमबर 6 बन जाएगा हाँ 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 हुक्म का गुलाम शब्द प्रसाद आयर और चित्रहन रामवाईर कर मोहन जरा बेवकूप था वै नामी कंजू सेट दनीलाल के गर में नौकर था मोहन ले इतर की शीशी पकड़ और उसे रख दे उस एक मिनट से ठानी जी अहा बारिश भी कैसी गजब की चीज है इसे घंटों देखता रहूं फिर भी मन नहीं भरता उसी वक्सेट दनीलाल कमरे में आ गए दनीलाल अपने नौकर को हरदम काम में जुच्चे हुए देखना पसंद करते थे हम चरा देखो तो इस लड़के को मौच कर रहा है फौरन इसे किसी काम में लगाना होगा मोहन बड़ा आलसी है रहे तू इस तरह यहां खड़ा खड़ा बारिश को मत घूर जा वै बड़ा पत्तर उठा कर घर में लेया जी मालिक और जब पत्तर अंदर उठा लेया तो इससे कहूंगा वापस उसी जगह रखा ही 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 अजी सुनते हो जरा यहां आओ बोलो भागवान क्या कह रही हो ले आया इसे कहां रखूं शायद इत्र की शीशी के बारे में पूछ रहा है शंगार मेज पर रख दे इस पहार जैसे पत्तर को रखने की यह भी कोई जगह है बला फिर भी यह जैसा कहेंगी जैसा ही करना पड़ेगा क्या हुआ हाई मेरी नई शंगार में चगना चुरू गई मोहन के बच्चे तेरी खाल उदेर दूँगा पर मालिक मैं तो सिर्फ हुक्म बजा रहा था हुक्म कैसा हुक्म मालिक ने मुझे पत्तर घर में लाने का हुक्म दिया था और आपने उसे शंगार की मेज पर रखने का हुक्म दिया था और मैंने वैसा ही किया वीव कूफ मेरा मतलब इत्र कीश चीशी से था तुमारी ही वज़े से तो तूटी है क्योंकि तुम नौकरों को सास लेने की फुरसत ही नहीं देते आगे से नौकरों को थोड़ा आराम करने का भी वक्त दिया करो समझे हाँ भागवान समझ गया उस दिन से धनी राम को अच्चा सबक मिला उस दिन से उन्होंने नौकरों को परेशन करना छोड़ दिया और नोगरों को भी चैन की सास मिली बुद्धु राम का दूद तो मास्टर प्रशांत एल कामत के भीजे सुजाव पर आधारेत पता द्वारा मतलब एड्रेस भी दिया है और यहां चित्र है वीव भी हलवे के बुद्धु राम दूद बेचने शैर गया ओहो अभी तो दुकान खुली ही नहीं इंतजार करना पड़ेगा और कुछ दिर बाद अरे कुट्धा दूद पी गया तू मेरा आधे दूद पी गया चल निकाल इसके पैसे लगता है इस वक्त इसके पास पैसे नहीं है और ये मुझे बताने की कोशिश कर रहा है पैसे कल दूँगा अच्छी बात है कल दे देना अगले दिन कुट्धा फिर से बुद्धु राम की कलसे में से थोड़ा दूद पी गया और फिर अच्छा देख मैं आज फिर तुझे उधार दिये देता हूँ लेकिन कल जरूर पूरे पैसे चुका देना समझा तीसरे दिन भी कुट्धे ने चक कर दूद पिया और जब बुद्धु राम ने पैसे मांगे क्या आज भी तुपैसे नहीं दे सकता और कुट्धा भाबो करने लगा दो के बाज और यहां ओ कुट्धा लगता है खौफनाक है उसका मालेक उसे मेरी तरफ ही ला रहा है और भागते ही मेरी खेरियत है भाई भागो भागो चोर रुप्यों की थैली वहीं पेकर सिर पर रखकर भागा पैर यह क्या है आकर मुझे अपने दूद के पैसे मिली गए रुपे लेके बुद्धुराम खुशी खुशी घर लट गया अली ने दाड़ी गवाई शब्द है प्रसाद अयर चित्रे सुरेश शीर सागर अली व्यापारिता उसे अपनी लंबी दाड़ी पर बड़ा फक्र था एक दिन यह क्या है मैंने आज तक कभी इतना बड़ा फल नहीं देखा यह कठेल है जनाब एक दे दो रुकिये जनाब मैं उसे यह बताना तो बूली गया इसे काटते वक्त हाथो उपर तेल जरूर मल लेना वरना इसका दूद ओ भाड़ में जाए मुझे क्या अपने आप मालूम कर लेगा अली ने घर पोज़कर कटेल काटा वा कितना मीठा है बेहत स्वादिश है अहा सच मुछ मजा आ गया अब इसका दूद दो डालू पर जब उसने दूद साफ करने की कोशिश की अरे यह तो साफ ही नहीं होता मेरी दाड़ी पर भी लग गया सादे पानी से भी यह नहीं चूटेगा साबून इस्तिमाल करके देखता हूँ साबून से भी काम नहीं बना पानी में कुछ सोड़ा मिला कर उससे धूकर देखूँ पर कटेल की चिपचिपा हर दूद और चिपचिपा हो गया मैं इसे अपनी दाड़ी से छोड़ा कर ही दम लूँगा चाहें जो हो जाएं हैं दाड़ी उखड कर आत में आ गई परिशान अली उस राज चिपचिपी दाड़ी लिये ही सो गया और सुबह होने पर आहा ओ ये क्या हुआ गर तक्या तो दाड़ी से चिपच गया उफ हप मुझे और बरदास नहीं होता बाजार में जाकर देखता हूँ शायद वहाँ कोई मेरी मदद कर सके अरे ध्यान से अपनी दाड़ी अपने पास रखो ओ दूसरों से चिपचने लगी दाड़ी मैं क्या करूँ अपनी दाड़ी से चिपचिपाट दूद कैसे हच उटाऊँ आह सूच गई तरकी दाड़ी पर राख मल लेता हूँ उससे दूद सूप जाएगा फिर मैं उसे तो डालूंगा वाह वाह अली ने जल्दी अपनी दाड़ी पर राख छड़की वाह मैं भी खितना अकल मंद हूँ अल्ला इसकी हालत तो और भी खराब हो गई हाई मेरी खूबसूरत दाड़ी का सत्या नास हो गया तो मैंसे मुणवा क्यों नहीं देते अमीर मेरे दोस्त क्या कहा तुमने इसे मुणवा डालो साफ होने पर बस यही एक तरीका है इसे मुणवा दू मेरी खूबसूरत दाड़ी मैं इससे कैसे जुदा हो सकता हूँ आमिर और मेरी दाड़ी की वज़े से मेरी इज़त करते हैं लोग जलसों में मुझे पहले बोलने के लिए कहा जाता है करीमे लोग मुझे रास्ता देने के लिए एक और हट जाते हैं दाड़ी के बिना भला कौन मेरी इज़द करेगा पर अगर यह चिपचिपी दाड़ी लिए फिरोगे तो तुमारी इज़द कौन करेगा जब तुमारा मक्खा लुडाएँगे तुम्हें यह कुर्वानी देनी ही होगी क्या मुसीबत है हली को दाड़ी गवानी पड़ी उसके बाद जब भी वाई किसी भी वगैर दाड़ी वाले आदमी को देखता तो उससे हमदर्ती जताते हुए कहता तो मेरे दोस्त शायद तुमने भी कटेल खाया था हाह तो बताए हाप लोगों को यह कोमेडी कॉमिक कैसी लगी इसकी छोटी छोटी पढ़ कर बहुत ही मजा आया हाप लोग अपने कमेंट में बताए हापको कहा मिक कैसी लगी और हमारे चानल को कर लीजे सब्सक्राइब तैंक यू